इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Revelol XL सौ टैबलेट बीटा ब्लॉकर नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशर यानी कि हाइपरटेंशन, एंजाइना यानी कि हृदय संबंधित सीने में दर्द और अनियमित हृदय रिदम यानी कि हृदय की धड़कन में अनियमितता यानी कि एरिथमिया के इलाज के लिए किया जाता है। यह माइग्रेन, भविष्य में दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। Revelol XL 100 टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। Dose और फ्रीक्वेंसी इस बात पर निर्भर करेंगे कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी कंडीशन कितनी गंभीर है। इसे खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए हर दिन इसे नियमित रूप से एक ही समय पर ले जाता है। इस दवा को पूरी तरह से असर करने में कुछ हफ्ते लग सकते हैं और आपको इसे उम्र भर भी लेना पड़ सकता है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तो भी इसे लेते रहना ज़रूरी है। हाई ब्लड प्रेशर वाले अधिकांश लोगों में कोई लक्षण दिखाई नहीं देता है, लेकिन अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। Revelol XL 100 टैबलेट के मुख्य साइड इफेक्ट थकान, सिर दर्द, धीमी हृदय गति, चक्कर आना और मिचली आना है। ये आमतौर पर हल्के और अल्पकालिक होते हैं। इसके कारण कुछ लोगों में सांस फूलने और ब्लड प्रेशर कम होने जैसी समस्याएं आ सकती हैं। साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर संभवतः दवा को कम खुराक से शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा। अगर साइड इफेक्ट आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। हो सकता है कि यह धीमी हृदय गति, सर्कुलेशन की गंभीर समस्याओं, गंभीर हार्ट फेलियर या लो ब्लड प्रेशर से प्रभावित लोगों के लिए उपयुक्त न हो। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। यह दवा आपके लिए उपयुक्त है या नहीं, यह पता लगाने के लिए आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको अपना ब्लड प्रेशर नियमित रूप से चेक करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।